Quickias, compose your dream.
Hello दोस्तों, QUICK IAS में आपका स्वागत है। 69 बीपीएससी का जो पेपर है वो 30 सितंबर को है और हमारे चैनल द्वारा लगातार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। आज हम लोग 1992 से लेकर 2022 तक के जो भारतीय इतिहास के जो क्वेश्चन आए हुए हैं, चाहे वो एंशिएंट इंडिया हो, चाहे वो मेडुअल हो, चाहे वो जो है आधुनिक भारत हो, चाहे बिहार स्पेशल के क्वेश्चन हो, सारे क्वेश्चन हमने मेंशन किया है। और आज हम लोग भारतीय इतिहास के पार्ट 8 के जो है हम लोग क्वेश्चन हम लोग आज डिस्कशन करेंगे। सारे क्वेश्चन हम लोग डिस्कशन करेंगे 1992 से 2022 तक जितने क्वेश्चन आ चुके हैं 68 बीपीएससी तक के, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं एग्जाम में, इसलिए हमें जो है रिपीट क्वेश्चन को भी देखना है और साथ में क्वेश्चन के पैटर्न को भी देखना है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह की क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक वीडियो कमेंट में शेयर कर दूंगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? क्या देखिएगा, द्वैत शासन का जनक माना जाता है सर लियोनिल कार्टिस को। लेकिन द्वैत शासन बंगाल में लागू किसने किया था? तो बंगाल में द्वैत शासन लागू किया था रॉबर्ट क्लाइव ने। लेकिन बंगाल में द्वैत शासन को समाप्त कब किया, किया था किसने? तो ये समाप्त किया था, याद रखिएगा, ये समाप्त किया था वॉरेन हेस्टिंग ने। ठीक है, तो बंगाल में द्वैत शासन लागू किया गया था रॉबर्ट क्लाइव द्वारा 1765 में। 1772 में इसको समाप्त किया था वॉरेन हेस्टिंग ने। लेकिन इसका जनक किसे कहा जाता है? सर लियोनिल कार्टिस को कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, दूसरा है, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था। तो अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन कब किया गया था? 1936 में किया गया था, लखनऊ में किया गया था। ठीक है, और इसके पहले अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू बनाए गए थे। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वायसराय के कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर उपाधियां प्रदान करना प्रारंभ किया गया? तो यह है आपका लॉर्ड लिटन के समय में। तो लॉर्ड लिटन के समय में ही पहली बार भारतीयों को राय बहादुर, खान बहादुर की उपाधियां, तो हिंदुओं को राय बहादुर की उपाधि दी जाती थी जमींदारों को, और जो मुस्लिम जमींदार होते थे उन्हें खान बहादुर की उपाधियां दी जाती थी लॉर्ड लिटन के समय में। और यही लोग अंग्रेजों की मदद करते थे भारत में रह करके। ठीक है सर, ये भारतीय होते थे। नेक्स्ट है, कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? तो कर्नाट वंश से जुड़े हुए दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसका संस्थापक था नान्यदेव। इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? ठीक है, तो ये बख्तियार खलजी था। अच्छा, खलजी भी लिखा जाता है और खिलजी भी लिखा जाता है, तो ये मत सोचिएगा ये सेंटेंस गलत है, ये भी ऐसे भी लिखा जाता है। ठीक है, और बख्तियार खिलजी ने ही नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया था। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है, नालंदा बिहार का ध्वंस किया था किसने? वही क्वेश्चन दोबारा आ गया है, ठीक है। तो ये है इसका कौन? बख्तियार खिलजी बिन, ठीक है। नेक्स्ट है, कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था? इससे जुड़े हुए क्वेश्चन दो क्वेश्चन आए हुए थे, ठीक है। तो इसका जो अंतिम शासक कौन था तो वो था हरि सिंह। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों का नेता कौन था? तो बाबू कुंवर सिंह थे। ये बिहार का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, ये हर एक दो साल में आता रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिरसा मुंडा को सोते हुए पकड़ा गया था। बिरसा को सोते हुए किस डेट को पकड़ा गया, ये बिहार में पूछा गया है और ये चारों ऑप्शन नहीं है। इसका ऑप्शन हो जाएगा ई, इनमें से कोई नहीं। तीन मार्च को, तीन मार्च, ठीक है, तीन मार्च उन्नीस सौ ईस्वी को इनको पकड़ा गया था। कहाँ पकड़ा गया? जराई केला के रोगतो नामक गांव में पकड़ा गया था। सात मुंडा इनके जो दोस्त थे, पाँच सौ रुपए की लालच में आकर के इन्होंने सोते हुए बिरसा मुंडा को खाटी, खाट कहते हैं, चारपाई पे बांध कर बदगांव लाकर अंग्रेजों को सौंप दिया। अदालत में बिरसा पर झूठा मुकदमा चला और उसके बाद उन्हें जेल में डाल दिया गया, जहां उन्हें अंग्रेजों ने धीरे धीरे जहर दे करके और उनको मारने का प्रयास किया और नौ जून उन्नीस सौ ईस्वी को बिरसा मुंडा की डेथ हो गई, ठीक है। नौ जून को उनकी डेथ हुई थी उन्नीस सौ ईस्वी में। तो बिरसा मुंडा को गिरफ्तार तीन मार्च को किया गया था, तो इसका चारों ऑप्शन गलत है, इसका आंसर हो जाएगा ई, ठीक है। इस तरह के डेट क्वेश्चन बीपीएससी में पूछे जाने लगे हैं। नेक्स्ट है, मुसलमानों, मुसलमान यदि खुश और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा, या किसने कहा था? तो ये कहा था डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने कहा था अपनी पुस्तक इंडियन मुसलमान में, ठीक है। उन्होंने ब्रिटिश सरकार को हिदायत दिया था कि भारत के मुसलमानों को खुश रखो जिससे भारत में तुम्हारा बचाव हो सके, और जब कांग्रेस तुम्हारा विरोध करेगी तो यही मुस्लिम लीग और मुस्लिम तुम्हारा बचाव करेंगे। इसीलिए जो है डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने इसकी एक पुस्तक लिखी थी इंडियन मुसलमान, और इसी में उन्होंने ये हिदायत दिया था। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ जा रही है और मेरी यह बड़ी इच्छा भारत में रहते लोगों की कि इसके शांति प्रिय निधन के लिए मैं इसका सहायक बनूं। यह कथन किसका है? तो कांग्रेस को मरते हुए किस कौन देखना चाहता था? तो लॉर्ड लिट, याद रखना लॉर्ड कर्जन। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। ये कर्जन ने, ये वाक्य कर्जन ने कहा था कि मैं कांग्रेस को मरते हुए देखता, देखना चाहता हूँ जब तक मैं भारत में रहूँ और मेरी जितनी भी सहयोग हो सके मैं कांग्रेस को समाप्त करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये लॉर्ड कर्जन का ये वाक्य है। तो ये क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन बीपीएससी में पूछे जाते हैं, इसलिए हमें इसको बहुत डिटेल में देखने की जरूरत है।
नेक्स्ट है, किसने यूरोपियन नील बगान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया था? तो इसका जो आंसर है आपको सबको पता है, राजकुमार शुक्ल चंपारण के किसान थे। ठीक है, इन्होंने ही गांधी का ध्यान आकर्षित किया, चंपारण आने का न्योता दिया। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष किसे चुना गया था? ठीक है, तो इसका आंसर है स्वामी सहजानंद सरस्वती को चुना गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर को गोली किसने मारा था? तो उधम सिंह ने मारा था। माइकल ओडायर जलियांवाला बाग हत्याकांड के दोषी थे, क्योंकि इन्हीं के आदेश पर गोली चलाई गई थी। तो इसका बदला लेने के लिए 1940 में लंदन जा करके उधम सिंह ने गोली मारी थी। किसको? सर माइकल ओडायर को। ठीक है, तो ये जलियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़े हुए थे और ये दोषी थे, इसीलिए इनको गोली मारी थी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे निर्दोष मारे गए थे। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, 1919 में जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम पास हुआ था, इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन थे? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जब 1919 में ये सुधार हुआ, इसी को 1919 का अधिनियम कहते हैं। तो जब ये सुधार हुआ था, लागू किया गया था, उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? इंग्लैंड के लॉयड जॉर्ज। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा के, के केवल 20 दिन ही बचे थे? तो असहयोग आंदोलन के दौरान पटना कॉलेज छोड़ा जबकि परीक्षा के 20 दिन बचे थे, तो ये थे जयप्रकाश नारायण। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। और जयप्रकाश नारायण बिहार में सबसे ज़्यादा किस आंदोलन में अपना योगदान दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन में। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देसी राज्यों, जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था, ये किसका जो कथन था? तो ये है, आप याद रखिएगा, जवाहरलाल नेहरू का था। ठीक है, ये इन्होंने ये कहा था। ठीक है, नेक्स्ट है, अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक, अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस ने से कौन से जुड़े और I N A आंदोलन के साथ भी उनसे जुड़े हुए थे? तो बिहार के वो कौन व्यक्ति थे जो सुभाष चंद्र बोस के साथ जुड़े और उनकी पार्टी के भी नेता के रूप में जाने जाते हैं? शीलभद्र याजी। ठीक है, ये बिहार के नेता थे, इन्होंने ये सुभाष चंद्र बोस के फॉरवर्ड ब्लॉक से जुड़े हुए थे। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा, बिहार स्पेशल का है शीलभद्र याजी। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है, भारतीय क्रांति की जननी किसे कहा जाता है? तो भारतीय क्रांति की जननी मैडम भीखाजी रुस्तम कामा को कहा जाता है और ये जो है इंडिया हाउस की सदस्य थी और इन्होंने ही भारत का पहली बार तिरंगा झंडा फहराया था। ये भी क्वेश्चन बीपीएससी में आया है। स्टुटगार्ट जर्मनी में 1907 में भारत का पहली बार किसी विदेशी जमीन पर झंडा फहराने वाले मैडम भीखाजी कामा ही हैं और इन्हें भारतीय क्रांति की माँ कहा जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने जाने वाले दादा भाई नौरोजी प्रथम भारतीय थे। वहां के पार्लियामेंट में चुने गए थे दादा भाई नौरोजी, जिन्होंने किस दल से टिकट पर चुनाव लड़ा था? ठीक है, तो ये उदारवादी दल से चुनाव लड़ा था। कौन? दादा भाई नौरोजी, और वहां के संसद के सदस्य भी ये नियुक्त हुए थे। तो याद रखना ये बहुत ही महत्वपूर्ण चुनाव जीत करके आए थे, तो ये उदारवादी पार्टी से चुनाव इन्होंने जीता था। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई थी। स्वराज दल की जो स्थापना की गई थी वो किसकी असफलता के बाद की गई थी? तो असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने मिलकर के स्वराज पार्टी की स्थापना किया था 1923 में, इलाहाबाद में किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है, चिटगांव शस्त्र, चिटगांव शस्त्र छापामारी की योजना कौन बनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा सूर्य सेन। इन्हें हम मास्टर दा के नाम से जानते थे। और चिटगांव कहाँ है? ये बांग्लादेश में था। तो वहाँ के शस्त्रागार पर छापा मार करके लूट लिया गया था, इसीलिए याद रखना इसके योजना कौन बनाया था? तो ये सूर्य सेन ने इसकी योजना बनाई थी। इन्हें हम मास्टर दा के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रांतिकारी गतिविधियों के साथ कौन सी पत्रिका जुड़ी नहीं है थी? ठीक है, तो संध्या भी क्रांतिकारी पत्रिका थी, युगांतर भी और गदर भी, लेकिन यंग इंडिया ये क्रांतिकारी पत्रिका नहीं थी, ये गांधी की पत्रिका थी जो क्रांतिकारी से नहीं जुड़ी थी। इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार के किस वकील ने असहयोग आंदोलन के समय अपनी लाभप्रद वकालत छोड़ दी थी? ठीक है, काफी उनका लाभप्रद वकालत थी, उसे उन्होंने छोड़ा था राजेंद्र प्रसाद ने। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्था कौन सी थी? जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना नहीं हुई थी तो सबसे महत्वपूर्ण संस्था कौन सी थी? इंडियन एसोसिएशन। ये बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था थी जो भारत में रह करके राजनीतिक अधिकारों की मांग करती थी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया था? तो इस किसने संगठित किया था? अब्दुल गफ्फार खान। ये उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में इसको लाल कुर्ती आंदोलन के नाम से जाना जाता था और ये जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ये उस समय सक्रिय थी और इसकी स्थापना अब्दुल गफ्फार खान ने किया था, जिन्हें सीमांत गांधी के नाम से हम लोग जानते हैं या फ्रंटियर गांधी भी इनको कहा जाता है, सीमा पर के गांधी कहते हैं। उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के ये रहने वाले थे। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और ये पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें भारत रत्न दिया गया है, वो भी विदेशी हैं। तो पहले विदेशी कौन है जिन्हें भारत रत्न दिया गया है? तो अब्दुल गफ्फार खान है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन भारत आया। कैबिनेट मिशन भारत कब आया है? ठीक है, तो याद रखना कैबिनेट मिशन भारत आया था 1946 में, मार्च 1946 में आया था। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, 1946 में आया था। ठीक है, तो देखो चारों ऑप्शन में 42 दिया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ई। ठीक है, नेक्स्ट है, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी का मोक्ष स्थान कहाँ था? तो महावीर स्वामी का जो कि डेथ कहाँ पर हुई थी, तो इसका आंसर है पावापुरी। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया था, उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था हुकार। हुकार नामक पत्रिका का प्रकाशन स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किया था, जो बिहार के किसान नेता थे। ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कैसे नेता थे, तो ये किसान नेता थे। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने किया था? तो पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की स्थापना किसने किया था? तो सचिन नाथ सन्याल ने किया था। इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1922-23 में मुंगेर में किसान सभा का गठन किसने किया था? तो श्री कृष्ण सिंह ने भी किया था और मोहम्मद जुबैर भी इससे जुड़े हुए थे। तो इसका आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से एक से अधिक। ठीक है, तो दो लोग जुड़े थे, श्री कृष्ण सिंह और मोहम्मद जुबैर। तो इसका आंसर हो जाएगा ई। नेक्स्ट है, 1934 में बनी बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव कौन थे? तो 1934 में बिहार सोशलिस्ट पार्टी बनाई गई थी, उसके सचिव कौन थे? जयप्रकाश नारायण थे। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, बिहार से भारतीय भारतीय संविधान सभा के सदस्य कौन थे? तो बिहार से भारतीय संविधान सभा के सदस्य कौन कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और जगजीवन राम थे, ये दोनों लोग थे। तो इसका आंसर हो जाएगा एक से अधिक। तो इसका आंसर हो जाएगा ई। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में 1937 में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो 1937 में जो गठित पहली बार भारतीय मंत्रिमंडल गठन किसने किया था? तो ये याद रखना मोहम्मद यूनुस ने किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, नेक्स्ट है, राजेंद्र प्रसाद ने किसे पाकिस्तान का जन्मदाता माना था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किसको मानते थे कि जो है पाकिस्तान का जन्म हुआ है, वो किसको जिम्मेदार मानते थे? तो लॉर्ड मिंटो को। इन्होंने ही जो है मुस्लिम लीग की स्थापना करवाई थी। बाद में मुसलमानों को अलग से जो है वो दे दिया था, मताधिकार दे दिया था। तो धीरे धीरे जो है विभाजन के लिए जिम्मेदार राजेंद्र प्रसाद इन्हीं को मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटना लॉन का गांधी मैदान के रूप में नामकरण कब रखा गया? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान रखा गया था। पहले इसका नाम पटना लॉन था, बाद में गांधी मैदान रखा गया। कब? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना के टी तैलंग ने, फिरोज शाह मेहता ने और तैयब जी ने की थी। तीनों लोगों ने किया, लोगों ने मिलकर किया था, अट्ठारह सौ चौरासी में किया था। ठीक है, तो याद रखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट है, इंपीरियल कैडेट कोर्स की स्थापना किसने की थी? तो इसके जो स्थापना किया था लॉर्ड कर्जन ने किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी कब? तो बंगाल विभाजन किया गया था 16 अक्टूबर को, लेकिन बंगाल विभाजन की घोषणा कब की गई थी? 19 जुलाई 1905 को की गई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, कर्जन वाइली की हत्या के आरोप में किसे मृत्युदंड दिया गया था? अभी मैंने आपको ऊपर बताया था, मदन लाल ढींगरा को, इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, भारतीय उच्चायुक्त के पद पर किस अधिनियम से, से सृजन किया गया? भारतीय उच्चायुक्त नामक पद किस अधिनियम द्वारा बनाया गया? तो ये, ये बनाया गया 1919 के अधिनियम के द्वारा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। और 1919 का अधिनियम, 1909 का अधिनियम, 1935 का अधिनियम से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया है? ठीक है, तो प्रथम में भाग नहीं लिया और तीसरे में भाग नहीं लिया। केवल कांग्रेस की ओर से गांधी शामिल हुए थे और वो भी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। क्यों? क्योंकि पहले गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन कर रही थी गांधी के नेतृत्व में, तब नहीं गई। और तीसरे गोलमेज सम्मेलन में निर्णय लिया गया कि नहीं जाएगा, जाया जाएगा, क्योंकि कोई उसका परिणाम नहीं निकलता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से एक से अधिक। ठीक है, नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो बेलगांव में किया गया था 1924 में, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है।
नेक्स्ट है, इनमें से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? तो लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे, क्रिप्स भी थे और ए बी अलेक्जेंडर भी थे, लेकिन बेबेल नहीं थे। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। इस तरह क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बीपीएससी में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, नाउ और नेबर पैम्पलेट किसने लिखा था? तो नाउ और नेबर पैम्पलेट जो है यह चौधरी रहमत अली ने लिखा था और इसी पेपर में पहली बार पाकिस्तान नामक शब्द की मांग की गई थी, याद रखिएगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, सती को गैर कानूनी किसने घोषित किया था? सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित करने वाले कौन थे? विलियम बेंटिक थे। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम कब पारित किया गया था? ठीक है, तो पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम 1900 ईस्वी में पारित किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, राज्य विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो राज्य विभाग की स्थापना सरदार पटेल की अध्यक्षता में की गई थी, इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता अगर हम बात करें तो इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है पक्की ईंटों से बनी इमारतें। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज दूत थे, तो मेगस्थनीज किसका दूत था? तो ये सेलुकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। ठीक है, तो इतने क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है और इनकी पुस्तक का नाम है इंडिका, और जिससे पाटलिपुत्र के प्रशासन की हमें जानकारी मिलती है, भारतीय समाज की जानकारी मिलती है। मेगस्थनीज ने अपनी इंडिका में कहा है भारतीय समाज सात वर्गों में विभाजित था। तो इतने महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने डिस्कशन किया। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.